हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड में दिए बेल आइकन को भी दबाएँ, जिससे आपको हमारे सारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिले। हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. तो आज हम बनाने जा रहे हैं Orange cake. देखिए कितना ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी बना है और हम इसे आपको Cup measurement के साथ बनाना बताएँगे, जिससे आपका Cake कभी भी ख़राब नहीं होगा और बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। तो देखिए हम इसे आपको कट करके दिखा रहे हैं। ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और अच्छा बना है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए हम ये एक ऑरेंज लिए हैं जिसे हम क्रश करेंगे। तो हम इससे के ऑरेंज पार्ट को बिल्कुल हल्के हाथों से क्रश करेंगे, जिससे इसका केवल ऑरेंज पार्ट ही क्रश हो और इसका वाइट पार्ट को हमें क्रश नहीं करना है। तो देखिए हम इसे बिल्कुल हल्के हाथों से क्रश कर ले रहे हैं। तो देखिए हम इसे इस तरह से क्रश कर लिए हैं और हमारा ये एक चम्मच ऑरेंज जेस्ट तैयार है। तो हमारे इंग्रेडिएंट है एक चम्मच ऑरेंज जेस्ट, एक Cup maida, हाफ Cup पिसी हुई चीनी, वन फोर्थ Cup ऑयल, एक cup milk, half teaspoon baking powder और one by four teaspoon baking soda, दो चुटकी सॉल्ट और one fourth cup milk powder और एक ऑरेंज। तो देखिए हम एक ऑरेंज लिए हैं, तो जिसे हम कट करके ऑरेंज से जूस निकाल लेंगे। तो देखिए हम इस तरह से हैंड जूसर से जूस निकाल ले रहे हैं। आप इससे निचोड़ कर भी जूस निकाल सकते हैं, लेकिन याद रखें बिल्कुल फ्रेश जूस का ही यूज करें Cake में। तो देखिए हम इस तरह से ऑरेंज से जूस निकाल ले रहे हैं। तो हमें one by fourth cup orange juice की ज़रूरत है। तो देखिए हमारा one by fourth cup orange juice तैयार है। तो अब हम इसे एक बाउल में डाल लेंगे। तो देखिए हम जूस को एक बाउल में ट्रांसफ़र कर ले रहे हैं और अब हम इसमें हाफ Cup पिसी हुई चीनी डालेंगे, जिसे हम इसमें छान कर डालेंगे। छान कर डालने से इसमें जो भी चीनी के बड़े पीसेस रहेंगे वो अलग हो जाएँगे। तो देखिए चीनी हम डाल लिए हैं और अब हम इसमें one by fourth cup refined oil डालेंगे। तो देखिए हम इन सबको डालकर इसे अच्छी तरह से विस्कर से मिक्स कर ले रहे हैं। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है, जिसे सारे इंग्रेडिएंट अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। तो देखिए ये अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। तो अब हम इसमें फिर से स्ट्रेनर रखेंगे और इसमें हम एक Cup maida डालेंगे और इसे भी हम छान लेंगे। और हम इसमें one by fourth cup milk powder डालेंगे। तो देखिए हम इसमें सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स डाल दिए हैं और अब हम इसे विस्कर के हेल्प से अच्छी तरह से फेंट लेंगे। हमें इसे एक ही डायरेक्शन में चलाते हुए फेंटना है।
तो देखिए अब ये मिक्स हो गया है। तो अब हम इसमें दूध डालेंगे। तो देखिए हम ये एक कप मिल्क लिए हैं। तो हम इसमें थोड़ा थोड़ा कर कर मिल्क को डालेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स करते जाएँगे। एक ही बार में आप सारा दूध ना डाल दें, थोड़ा थोड़ा कर कर ही इसमें दूध डालें और इसे अच्छी तरह से मिक्स करते जाएँ। तो देखिए हम इसमें फिर से थोड़ा सा दूध और डाल दे रहे हैं और इसे अच्छी तरह से फेंट लेंगे। हम इसमें थोड़ा थोड़ा मिल्क डालकर ही फेंटेंगे। एक बार में अगर मिल्क सारा डाल देंगे तो ये बैटर पतला हो सकता है। तो आप ज़रूरत के हिसाब से दूध डालें। तो देखिए हम इसमें थोड़ा सा और दूध डालकर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ले रहे हैं। इसे एक ही साइड से अच्छी तरह से फेंटें। तो देखिए हम इसे अच्छी तरह से विस्कर के हेल्प से फेंट ले रहे हैं। तो देखिए ये अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। आप इसका बैटर देख सकते हैं, बिल्कुल फ्लोइंग कंसिस्टेंसी का है। तो देखिए आप इसका कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, हमें बिल्कुल ऐसे ही कंसिस्टेंसी में चाहिए। तो अब ये तैयार है। तो अब हम इसमें बाकी के सारे इंग्रेडिएंट्स डाल देंगे। तो हम इसमें half teaspoon baking powder, one by four teaspoon baking soda डालेंगे, दो पिंच नमक डालेंगे और एक पिंच फ़ूड कलर डालेंगे। फ़ूड कलर डालना बिल्कुल ऑप्शनल है। और हम इसमें एक चम्मच ऑरेंज जेस्ट डालेंगे जो हम तैयार करके रखे थे। और अब हम इन सारे इंग्रेडिएंट को डालकर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ले रहे हैं। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, ये बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी में है। हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिए हैं। तो अब ये बैटर तैयार है। आप इसकी कंसिस्टेंसी देखिए, बिल्कुल फ्लोइंग कंसिस्टेंसी का है। हमें बिल्कुल इसका बैटर इसी तरह से चाहिए। तो देखिए हम एक केक टिन में थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और इसे अच्छी तरह से पूरे केक टिन में ग्रीस कर लेंगे। तो देखिए हम केक टिन में अच्छी तरह से ऑयल ग्रीस कर लिए हैं और अब हम इसमें एक चम्मच maida डालेंगे और इसे अच्छी तरह से पूरे केक टिन में डस्टिंग कर लेंगे। आप इसके जगह बटर पेपर का यूज़ भी कर सकते हैं। बटर पेपर रखने के बाद ऊपर से आप इसमें फिर से थोड़ा सा ऑयल ग्रीस कर लीजिए और ऐसे मैदे से डस्टिंग करने से भी केक बहुत ही अच्छी तरह से बाहर निकल आता है। तो देखिए हम इसे अच्छी तरह से पूरे केक टिन में डस्टिंग कर लिए हैं और अब जो भी एक्स्ट्रा maida है हम इसे इस तरह से बाहर निकाल लेंगे। तो हमारा केक टिन तैयार है। तो अब हम इसमें तैयार किए हुए केक के बैटर को डालेंगे। तो देखिए हम इसमें सारे केक के बैटर को डाल दिए हैं और इसे एक बार टैप टैप कर ले रहे हैं। तो अभी ये तैयार है। तो देखिए हम कुकर को 10 मिनट पहले ही प्री हीट करने के लिए रख दिए थे और हम कुकर की सीटी भी निकाल दिए थे। तो अब ये प्री हीट हो चुका है। तो अब हम इसके अंदर केक के बैटर को डालेंगे। तो देखिए हम कुकर के अंदर एक प्लेट को पलट कर रख दिए हैं और इसके ऊपर हम केक को बेक होने के लिए डाल देंगे और कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और इसे हम लगभग 35 से 40 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर बेक होने के लिए छोड़ देंगे।
तो देखिए 40 मिनट हो गए थे तो अब हम कुकर का ढक्कन खोल लेते हैं। तो देखिए हमारा Cake बहुत ही अच्छी तरह से बनकर तैयार हो गया है। तो हम इसे आपको चाकू के हेल्प से चेक करके दिखाते हैं कि अच्छी तरह से पका है कि नहीं। देखिए ये अंदर तक अच्छी तरह से बेक हो चुका है, इसमें ज़रा सा भी बैटर नहीं लगकर आया है। तो अब ये Cake तैयार है। तो अब हम इसे बाहर निकाल देते हैं। तो देखिए हमारा Cake तैयार है और ये ठंडा भी हो गया है। तो अब हम इससे चाकू के हेल्प से इसके कॉर्नर को अलग कर लेंगे, जिससे ये बहुत ही इजीली बाहर आ जाएगा। तो देखिए हम इसे बाहर निकाल ले रहे हैं। तो हम इसे एक प्लेट में पलट कर और थोड़ा सा टैप टैप करके Cake को बाहर निकाल लेंगे। तो देखिए हमारा Cake बहुत ही इजीली बाहर आ गया है। तो हम इसे पलट लेते हैं। तो देखिए हमारा Cake तैयार है। ये बहुत ही अच्छा बना है, बिल्कुल सॉफ्ट और स्पॉन्जी बना है और इसमें बहुत ही अच्छा ऑरेंज फ्लेवर भी आया है। तो देखिए इसे हम आपको कट करके दिखाते हैं, बहुत ही ज़्यादा अच्छा बना है और बहुत ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। हम आपको इसे मेजरिंग Cup के हेल्प से बनाना बताए हैं, जिससे आपका Cake कभी भी ख़राब नहीं होगा और बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती है तो हमारे वीडियो को लाइक करें, इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड में दिए बेल आइकन को भी दबाएं, जिससे आपको हमारे सारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिले। Thanks for watching.